हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल sci fi Study में। स्टूडेंट्स, आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको यूपी बोर्ड class 10th science के सिलेबस को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि सभी सिलेबस, सभी सब्जेक्ट के जो सिलेबस हैं वह न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के हिसाब से सभी सिलेबस चेंज कर दिए गए हैं। यहाँ पे कुछ लेसन आपको कट किया गया है, कुछ टॉपिक्स आपके ऐड किए गए हैं। तो इस पूरे सिलेबस को हम लोग ध्यान से समझेंगे और साथ ही साथ इस चैनल पे class 10th science का पूरा सिलेबस आपको कंप्लीट कराया जाएगा, आपको नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा और सारी चीज़ें आपको बहुत बेसिक से समझाई जाएंगी। तो स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों तक शेयर कर दें। तो आइए सिलेबस को समझते हैं। जैसा कि पता होगा कि आपका जो विज्ञान है वह तीन भागों में होता है। पहला रसायन विज्ञान जो कि केमिस्ट्री, सेकंड होता है आपका जीव विज्ञान जो कि बायोलॉजी, और थर्ड होता है आपका भौतिक विज्ञान जो कि फिजिक्स। और इसी क्रम में आपके बुक में भी दिया होगा। तो यहाँ पे पहला है, आप देख रहे हैं रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार जो कि आपका रसायन विज्ञान है जो कि 20 नंबर का आता है। दूसरा है आपका जैव जगत जो कि 20 मार्क्स का यह भी होता है। उसके बाद आपका आता है यहाँ से भौतिक विज्ञान जो कि कई पार्ट में बटा हुआ है, प्राकृतिक घटनाएं जो कि 12 नंबर का, विद्युत प्रभाव जो कि 13 नंबर का, और प्राकृतिक संसाधन जो कि 5 मार्क्स का। तो जो आपका लिखित पेपर होता है वह 70 नंबर का होता है, ठीक है। जो लिखित पेपर होता है 70 नंबर का और 30 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है। यानी टोटल जो पेपर होते हैं वह आपके 100 नंबर के होते हैं। टोटल आपका जो है 100 नंबर का होता है, ठीक है। 70 नंबर के आपके लिखित पेपर होते हैं और 30 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पे न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से आपका सिलेबस क्या है उसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो एक एक स्टेप को ध्यान से समझेंगे यहाँ पे हम लोग और उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। तो आइए सिलेबस को देखते हैं। सबसे पहले है आपका रासायनिक पदार्थ प्रकृति एवं व्यवहार। यह इकाई फर्स्ट है जिसमें हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है। रासायनिक अभिक्रियाएं पढ़ना है। रासायनिक अभिक्रियाओं में रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण, संतुलित रासायनिक समीकरण का तात्पर्य, संतुलित रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार, संयोजन अभिक्रियाएं, अपघटन वियोजन अभिक्रियाएं, विस्थापन अभिक्रियाएं, द्विविस्थापन अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया, उदासीनीकरण, उपचयन तथा अपचयन। यह पिछली बार भी यह लेसन था और पूरा का पूरा वो एज it is पढ़ना है हम लोग को, ज्यों का त्यों। अम्ल क्षार तथा लवण में हमें क्या पढ़ना है? हाइड्रोजन आयन तथा हाइड्रोक्साइड आयन के आधार पर अम्ल क्षार तथा लवण की परिभाषा पढ़ना है, उनके सामान्य गुणधर्म, उदाहरण पढ़ना है तथा उपयोग पढ़ना है। फिर पीएच पैमाने की अवधारणा, जिसमें लघुगणक से संबंधित परिभाषाएं यह जरूरी नहीं है। दैनिक जीवन में पीएच का क्या महत्व है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, विरंजक चूर्ण, बेकिंग सोडा, धावन सोडा, प्लास्टर ऑफ पेरिस के निर्माण की विधि तथा उपयोग। तो यह भी पिछली बार लेसन था और यह पूरा पढ़ना है। अब यहाँ पे धातु एवं अधातु, यह तीसरा लेसन है आपका। तो धातु तथा अधातु के गुणधर्म, आयनिक यौगिकों का निर्माण तथा गुणधर्म, सक्रियता श्रेणी, धातुकर्म की आधारभूत विधियां, संक्षारण तथा इसका उसका निवारण। तो यह आपका थर्ड लेसन है। फोर्थ लेसन है कार्बनिक यौगिक। इसमें हम लोगों को कार्बनिक यौगिक में सहसंयोजी आबंध, कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति, समाज समजातीय श्रेणी, प्रकार्यात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिक जिसमें halogen, alcohol, ketone, aldehyde, alkane, alkyne, इन सभी के बारे में पढ़ना है। फिर नाम पद्धति जिसमें संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में अंतर पढ़ना है, उनके रासायनिक गुणधर्म जिसमें दहन, ऑक्सीकरण, संकलन, प्रतिस्थापन, अभिक्रिया के बारे में पढ़ना है। फिर हम लोगों को एथेनॉल और एथेनाइक अम्ल के बारे में पढ़ना है, मतलब उसका गुणधर्म और उसका उपयोग क्या है, और उसके बाद साबुन और अपमार्जक पढ़ना है। तो यह चार लेसन आपके क्या हैं, यह रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री के हैं। पिछली बार जो है एक लेसन और हुआ करता था तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, जो कि सिलेबस से कट कर दिया गया है, जिसमें मेंडलीफ, आवर्त सारणी और इन सभी के बारे में आपको पढ़ना था, तो वह सभी चीज़ें कट कर दी गई हैं। अब यहाँ से आपका इकाई टू जैव जगत चालू होता है, यानी आपका जीव विज्ञान चालू होता है, जो कि ट्वेंटी मार्क्स का है यहाँ पे, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या हमें पढ़ना है, तो इसमें सबसे पहला लेसन होगा जैव प्रक्रम, जिसमें सजीव पौधों तथा जंतुओं में पोषण, श्वसन, परिवहन तथा उत्सर्जन उत्सर्जन की मूलभूत अवधारणा, यह पहला लेसन होगा। सेकेंड लेसन होगा जंतुओं तथा पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय, जो कि पिछली बार यह लेसन कट कर दिया गया था, इस बार इसको ऐड किया गया। तो इसमें हम लोगों को पढ़ना है पौधों में दिशिक गति, पादप हार्मोनों का परिचय, जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय, तंत्रिका तंत्र, ऐच्छिक पेशियां तथा अनैच्छिक पेशियां, प्रतिवर्ती क्रिया, रासायनिक समन्वय, जंतुओं में हार्मोन, यह पढ़ना है। अगला लेसन फिर पढ़ना है हम लोगों को प्रजनन, जिसमें जंतु तथा पौधों में प्रजनन कैसे होता है, वह लैंगिक अलैंगिक कैसे होता है, यह बताना है। प्रजनन स्वास्थ्य आवश्यकताएं और परिवार नियोजन की विधियां क्या-क्या हैं, और सुरक्षित यौन जिसमें एच आई वी एड्स और प्रसूति एवं जनन स्वास्थ्य के बारे में पढ़ना है। तो ये आपका तीसरा लेसन होगा। आनुवांशिकता, आनुवंशिकता में हम लोग पढ़ना है कि मेंडल का योगदान क्या है, लक्षणों की वंशागत के नियम क्या हैं, लिंग अवधारणा कैसे हम जानते हैं और संक्षिप्त उनका परिचय पढ़ना है। ठीक है, तो यह पूरा आपका, यह पूरा जीव विज्ञान का सिलेबस था जिसमें चार लेसन आपके हैं जीव विज्ञान के। ऊपर जो चार लेसन थे वह रसायन विज्ञान के थे। अब यहाँ से आपका जो है फिजिक्स का पार्ट चालू होता है। तो इसमें इकाई थर्ड है प्राकृतिक घटनाएँ एवं समवृत्तियाँ, जो कि आपका बारह नंबर का होगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख रहे हैं बारह नंबर का होगा। अब इसके सिलेबस को देखते हैं कि इसके अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है। प्राकृतिक घटनाएँ और समवृत्तियाँ में सबसे पहले है वक्र पृष्ठ द्वारा प्रकाश का परावर्तन, गोलीय दर्पणों द्वारा प्रतिबिंब बनना, वक्रता केंद्र, मुख्य अक्ष, मुख्य फोकस, फोकस दूरी, दर्पण सूत्र जिसमें आपको निगमन नहीं करना और आवर्धन के बारे में पढ़ना है। फिर अगला उसी में अगला टॉपिक है आपका, अगला लेसन है अपवर्तन। अपवर्तन में आपको पढ़ना है अपवर्तन के नियम, अपवर्तनांक, गोलीय लेंसों द्वारा अपवर्तन, गोलीय लेंसों द्वारा प्रतिबिंब का बनना, लेंसों द्वारा प्रतिबिंब बनाने के नियम, लेंस सूत्र जिसमें व्युत्पत्ति आवश्यक नहीं है यानी आपको उसका निगमन नहीं करना है, फिर आवर्धन लेंस की क्षमता। फिर अगला लेसन आपका हो जाएगा मानव नेत्र में लेंस का कार्य, दृष्टि दोष एवं निवारण, गोलीय दर्पण तथा लेंसों का अनुप्रयोग, प्रिज्म द्वारा प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का विक्षेपण, प्रकाश का प्रकीर्णन और दैनिक जीवन में इसका क्या उपयोग होगा। यानी जो अपवर्तन का लेसन होगा वह दो भागों में होगा, जिसमें एक में अपवर्तन के बारे में और दूसरे पार्ट में आपको मानव नेत्र के बारे में पढ़ना होगा। अगला आपका यूनिट होगा, अगली इकाई होगी इकाई चार, विद्युत धारा का प्रभाव और विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, यह दोनों मिलाकर आपका थर्टीन मार्क्स का होगा, तेरह नंबर का होगा। तो इसमें हम लोगों को क्या पढ़ना है, विद्युत धारा, फिर विभवांतर तथा विद्युत धारा, ओम का नियम जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रतिरोध, प्रतिरोधकता, कारक जिन पर किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर नहीं निर्भर करता है, प्रतिरोधों का संयोजन जिसमें श्रेणी क्रम, समांतर क्रम जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनका दैनिक जीवन में क्या उपयोग है, विद्युत धारा का उसमें प्रभाव क्या है और दैनिक जीवन में उपयोग। फिर विद्युत शक्ति जिसमें आपको पी वी आई तथा आर में अंतर संबंध बताना है कि इनमें क्या संबंध है, यानी इनका जो फार्मूला होगा उसको डिराइव करना है। फिर आपको विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव में आपको पढ़ना है चुंबकीय क्षेत्र, क्षेत्र रेखाएँ, किसी विद्युत धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र और परिनालिका में प्रवाहित विद्युत धारा के कारण चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक का बल, फ्लेमिंग के बाएँ हाथ का नियम, घरेलू विद्युत परिपथ। तो यह दोनों पार्ट मिलाकर आपके तेरह नंबर के होंगे।
लास्ट इकाई आपकी है प्राकृतिक संसाधन, जिसमें प्राकृतिक संसाधन में हमारा पर्यावरण। पिछली बार तीन लेसन थे इसमें और तीन लेसन को मिलाकर फाइव मार्क्स का आता था। यहाँ पे पाँच अंक का साइड में आप देख रहे हैं लिखा हुआ है पाँच नंबर का। तो इस बार तीनों लेसन को मिलाकर केवल एक ही लेसन दिया गया, जिसमें से बहुत सारे टॉपिक खत्म कर दिए गए हैं। कुछ कुछ टॉपिक आपको यहाँ पे पढ़ने हैं जो यहाँ पे दिए हुए हैं। तो हमारे पर्यावरण में पारितंत्र, पर्यावरणीय समस्याएं, ओजोन परत का अपक्षयन, अपशिष्ट उत्पादन तथा निवारण, जैव निम्नीकरणीय तथा अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ, इन सभी के बारे में पढ़ना है। मतलब गिने चुने टॉपिक पढ़ना है। आपके पूरे लेसन जो है दो तीन लेसन यहाँ पे खत्म हो गए। तो यह आपका पूरा आपका साइंस का यूपी बोर्ड का सिलेबस हुआ। यहाँ पे आपको प्रयोगात्मक कार्य के लिए यानी प्रैक्टिकल के लिए दिए हुए हैं क्वेश्चन, जो कि आपको स्कूल में कराए जाएंगे। इसके बारे में आपको परेशान नहीं होना है। अगर आप स्कूल में रेगुलर हैं और अच्छे से क्लासेस कर रहे हैं तो आपको थर्टी में थर्टी मार्क्स आसानी से मिल जाते हैं। ठीक है, तो यह आपका पूरा सिलेबस था साइंस का, और इस चैनल पे आपको साइंस का पूरा सिलेबस आपको कंप्लीट कराया जाएगा, साथ ही साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक शेयर कर दें। बहुत ही जल्दी मैं साइंस के लेसन को लेकर उपस्थित होने वाला हूं। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत।